नमस्का दोस्तों हमारा चैनल सिविल इंजिनियर विशीत खंड़ा में सबको सबका थे तो आज का वीडियो में मैं आप लोग को देखाऊंगा एक स्ट्यार केस का सेल प्लान और यह जो स्ट्यार केस है ना स्ट्यार केस को हम लोग माईबन फॉर्मवर्क से सेटिंग करेंग तो इसका वीडियो पार्ट बाई पार्ट आप लोग को देखाऊंगा एक जो स्ट्यार केस का प्लान देख लाए ना एक डिटेंस प्लान है तो देखो एक कॉलाम है एक कॉलाम है एक कॉलाम है चार साइट में चार कलाम है और बीच में स्ट्यार केस है एक जनली इंडस्ट देखो आभी आप लोग्हो में देखाता हो चाहरी स्टियारस में इस सेल प्लान देखा रहों आप लोगों को तो थे का दाइमेंशन आब लोग अच्छा से देख लो टोटाल जो लेंग थे 7 मीटर 250 mm, मिली मीटर में है सारे डाइमेंशन, तो एक कोलाम का आउटर से एक कोलाम का आउटर तक 7 मीटर 250 mm, और बीज में से डिस्टेंस से 6 मीटर 500 mm, तो एक कोलाम का है सारे सास्तो वे सारे सास्तो एमेंशन, स्कोईर कोलाम है, और कोलाम का आउटर से डिस्टेंस से 5 मीटर 750 mm, और इसका जो वाल है, 400 mm होईद है, वाल का, एस साइड का वाल 400 mm होईद, और एस साइड का तीन सो पचास एमेंशन, चोड़ा, ओके, एस साइड का भी 400 mm, और एस साइ क्या भी 350 mm ओके तो स्ट्यार केस का जो टोटाल हाइट है हाइट यहापे तीन मिटार है स्ट्यार केस का यहापे दो लैंडिंग है देखो तो लैंडिंग का डिस्टेंस कितना है लैंडिंग देखो आप इधार से यह जो फास्ट लैंडिंग है ना फास्ट लैंडिंग का आपका जो चावड़ा यह उनिस्ट पचास में सेकेंड लैंडिंग का उनिस्ट अमेंडिंग है ठीक है देखो कोलाम का यह चार कोलाम स्कॉयर कोलाम है इसका डामिेशन देक्वे सार साथ सो वह सार साथ सो ओके कि तो और एव और बी जो देख रहा हूं ना एग्ण में सेक्शन काटा हुआ है यह साइड से काटेंगे तो ड्रॉइंग को कैसी दिखेगा वही दिखाया गया है ओके टोटल नाइन ट्रेड है इसमें टोटल नाइन ट्रेड है एक्वार्ट स्पेसिंग में ओके और इधर का 3700 का 3700 का वल्थिकनेस आप लोग को बता दिया आपका 9 ट्रेड है 10 राइजार है ठीक है एक में और मतलब 2 फ्लाइट में 20 राइजार हो गिया और 19 ट्रेड हो गिया राइजार इकोल ट्रेड प्लास 1 ओके एकोईसान है राइजार इकोल ट्रेड प्लास 1 यह जो प्लान दिख रहा हो ना प्लान में 2 सेक्षन काटा हुआ है A बाइ A B बाइ B तो आपको देखना कैसा है देखो आप लोग को पहले से बता रहो plant से actual height पता नहीं चलता है plant से only dimension पता चलता है तो आभी देखो यहापे 3 meter, 3 meter height है height पता करने के लिए आपको elevation देखना पड़ेगा myone format में कोई भी drawing देखो आप आपको plant में only dimension मिलेगा height देखने के लिए नहीं मिलेगा height देखने के लिए आपको elevation में जाना पड़ेगा ओके देखो यह हो गया staircase का trade यह हो गया eriser यह trade, यह riser horizontal जो surface से staircase का trade हो गया trade बोलते और vertical जो surface से इसको riser बोलते ओके trade यहापे 300 mm राइजर और 1500 mm ओके 20 राइजर हे total और आपका 19 ट्रेड हे क्योंकि राइजर एक्वाल ट्रेड प्लास वान यह equation हे ओके यह फास्ट लैंडिंग 19 सो पचास mm ओके सेकेंड लैंडिंग और 900 mm ओके 350 mm का यहापे वाल का वहित था एक्चॉली यहापे बीम रहता है टेक है वाल नहीं है बीम यहापे और चाड़ो साईट कॉलम है चाड़ो साइट कॉलम और दो साइट AC АвQUE चाड़ों तरब ओके तो चाड़ों साइड कलम है बीच में स्ट्रेयर के से यह दोनों बीम है 5ल ईक्वाल जाएड डे को कि रैजर का हाइड़े से में दौस राइजर के लिएल डे मिटर इसको फ्लाइड बोलते हैs देखो फ्लाइट नंबर फाइब द्लाइट नंबर सेवें प्लाइट नमबर 6 फ्लाइट नमबर 8 ओके दोनों जो बीम दोनों फ्लोर का बीम में क्लियार डिस्टेंस हो रहा है चोबी सो पचासमेम क्योंकि छोसमेम का बीम है यह तो आक्चोली प्लाइन में आपको क्या देखना रहाएगा स्टेर ड्रीज कैस का प्लाइन में आपको डायमेंन स्टेंक करना रहा है और उसके बाद आपको कितना राईसार है कितना ट्रेर है वो देखना पड़ेगा आप 거야 पूरा प्लान में actually काम रहते हैं. जहां पर सेटिंग करेंगी, सब्सक्राइब नहीं हो रहा है होी ही देखने का आपको माइवन फोमर्क सेटिंग करना रहेगा ओके अर देखो दोनों फ्लाइट का बीच में यहाँ पे जो डिस्टेंस है गयाप है नौसो पचास मिम का गयाप है ओके नौसो पचास मिम का गयाप है दोनों फ्लाइट का बीच में तो ठीक है उमीद करता हूँ आप लोग समझ गये होंगे में जो जो समझा आप लोग को तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सेयर कर दिया करो